आज तक जितना भी मैंने पेड सर्विस दिया है रिगार्डिंग लोन settlement, वहां पे एक चीज जो है बहुत ज्यादा जो है कस्टमर की तरफ से पूछा गया है, वो है कि मेरा settlement letter आया है और मुझे जो है settlement letter का जो है वेरिफिकेशन करना है सर, कि ये settlement letter जो है क्या ये वैलिड है या फिर कोई फेक settlement letter है। और दोस्तों यकीन मानिए, सेटलमेंट पूरे प्रोसेस के अंदर ये सबसे वाइटल प्रोसेस होता है कि आपके पास जो settlement letter बोल के भेजा गया है बाय ईमेल या फिर फिजिकल कॉपी, उसको आपको कैसे वेरीफाई करना होता है। और अगर आप वेरीफाई नहीं करते हो तो हो सकता है आपके साथ भी कोई फ्रॉड हो जाए। मतलब बोला तो जाएगा कि आपका लोन जो है हम इतने अमाउंट में सेटलमेंट कर रहे हैं, हो सकता है बाद में देखेंगे कि वो फेक settlement letter था, जिसके चलते आपका लोन जो है सेटलमेंट की जगह नॉर्मल पेमेंट में एडजस्ट हो जाए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो का जो टॉपिक है इसी के ऊपर है कि आप जो है कैसे आसानी से वेरीफाई कर सकते हो कि आपके पास दिया गया जो लेटर है क्या एक्चुअल में वो settlement letter ही है या नहीं। दोस्तों मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो चैनल को जरूर जो है सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं मेन टॉपिक के ऊपर। देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे आपको कुछ स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा और एक एक करके पॉइंट बताऊंगा, जो पॉइंट आपको ध्यान रखना है जब भी आप कोई लोन सेटलमेंट करवा रहे हो। दोस्तों देखिए, सबसे पहला पॉइंट जो कि आपको ध्यान रखना है वो है ईमेल आईडी, सेंडर का जो ईमेल आईडी, मतलब जिस ईमेल आईडी से आपके पास ईमेल आया है उस settlement letter का, उसको आपको चेक करना है क्या एक्चुअल में वो जेन्युइन है या फिर फेक है या फिर इनवैलिड है। कैसे आप चेक करेंगे? एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, यहाँ पे एक आई सी आई सी आई जो बैंक का है settlement letter है। यहाँ पे आप, मैं हाईलाइट यहाँ पे कर रहा हूँ, यहाँ पर देखिए कि जो ईमेल आईडी है, जो, जो सेंडर है उसका ईमेल आईडी का आखिरी में I C I C I dot co dot in लिखा है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आप जिस भी कंपनी का लोन सेटलमेंट कर रहे हो, जो भी एजेंट या फिर जो भी ऑफिसर आपको settlement letter सेंड कर रहा है उसका आईडी में उस बैंक का या फिर उस कंपनी का ईमेल आईडी के साथ मैच होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए अगर आप H D F C bank के साथ सेटलमेंट कर रहे हो तो जी जो सेंडर आपको ईमेल सेंड करेगा या फिर जो ऑफिसर सेंड करेगा उसका ईमेल आईडी के आखिरी में H D F C bank होना चाहिए। उससे ये ऑथेंटिकेशन होता है कि जो बंदा आपसे बात करके settlement letter भेजा है वो उस बैंक का ही अधिकारी है, कोई थर्ड पार्टी कलेक्शन एजेंसी का एजेंट नहीं है। तो दोस्तों ये तो गया आपका पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट दोस्तों, जैसे ही आपके पास settlement letter आता है, settlement letter को आप पढ़िएगा वहां पे बॉडी पे कुछ चीज मैं आपको बता रहा हूं जो कि आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले दोस्तों देखिए, जब भी settlement आपका जनरेट होता है एक रेफरेंस आईडी या फिर रेफरेंस नंबर जो है जनरेट होता है सिस्टम में, जो भी बैंक का सिस्टम होता है उनके सिस्टम में जनरेट होता है। सो, कोई भी settlement letter जो है बिना रेफरेंस नंबर का जनरेट नहीं होता है और वही रेफरेंस नंबर आपके settlement letter पे भी मेंशन होता है क्लियर कट, जो कि मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों एग्जैक्टली यहाँ पे आपको देखिए ऊपर पे आपको एक रेफरेंस नंबर दिख रहा है, वो सेम रेफरेंस नंबर आपका भी जो लोन settlement letter है उसमें भी मेंशन रहेगा, भले ही आप कोई भी बैंक से लिए हो या फिर कोई भी बैंक से या फिर एन बी एफ सी से settlement करा रहे हो। इसके बाद दोस्तों आपको ध्यान रखना है तीसरा पॉइंट वो है वो मेन बॉडी। बॉडी दोस्तों देखिए, जो भी आपको settlement letter प्रोवाइड किया जाएगा वहां पे आपको सबसे पहले ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका जो भी क्रेडिट कार्ड या फिर पर्सनल लोन का settlement करो उसका आपका कंप्लीट नंबर या फिर हाइडेड वाला नंबर, मतलब मार्केटिंग किया हुआ है, मतलब लास्ट का चार डिजिट मतलब दिख रहा है, बाकी का जो है हाइड है, ऐसा वाला जो है नंबर वहां पे मेंशन होना चाहिए। अगर क्रेडिट कार्ड है तो क्रेडिट कार्ड का लास्ट चार डिजिट वहां पे मेंशन होना चाहिए। अगर वो लोन है तो लोन का नंबर लास्ट का छह डिजिट या फिर पूरा लोन नंबर वहां पे मेंशन होना चाहिए, तो ही जाके आप इसको मान सकते हो कि हाँ ये वैलिड जो है settlement letter है। इसके अलावा दोस्तों आपको और क्या क्या चीज ध्यान रखना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं हाईलाइट करूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका टोटल आउटस्टैंडिंग टिल डेट, मतलब जब तक आपका settlement letter जनरेट नहीं हो, मतलब जिस दिन आप फाइनल बात की उस दिन तक आपका टोटल आउटस्टैंडिंग, जिसके अंदर आपका टोटल प्रिंसिपल अमाउंट भी आता है, इंटरेस्ट चार्जेस सब मिला के जो टोटल आउटस्टैंडिंग है वो यहाँ पे इस लेटर पे मेंशन होना जरूरी है। और उसके अगेंस्ट में एक्चुअल कितना अमाउंट में आप settlement करा रहे हो। एग्जाम्पल के लिए मान के चलिए यहाँ पे आप देख सकते हो कि छह लाख के ऊपर का अमाउंट है टोटल आउटस्टैंडिंग और settlement हो रहा है वन लाख चालीस पैंतालीस हजार के अंदर। सो दोनों अमाउंट जो है यहाँ पे मेंशन किया गया है, मतलब टोटल आउटस्टैंडिंग अमाउंट साथ ही साथ जो settlement अमाउंट, ये दोनों ही जो है settlement letter के कंटेंट के अंदर होना चाहिए। सो अगली बार जब भी आपको कोई settlement letter बोल रहा है तो दोनों अमाउंट जरूर चेक करिएगा कि जो अमाउंट में settlement हो रहा है और टोटल आउटस्टैंडिंग अमाउंट। दोस्तों इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि अगर आप settlement का अमाउंट पे करते हो तो आपको एक डेट बोला जाता है कि भाई इस डेट के अंदर आपको जो है ये अमाउंट पे करना होता है। और अगर आप उस अमाउंट को दो बार में या तीन बार में पेमेंट करते हो तो उसका भी अलग अलग डेट मेंशन रहता है, मतलब आखिरी डेट रहता है, भाई आपको इस डेट को पचास हजार करना है, इस डेट को एक लाख करना है, इस डेट को आपको तीस हजार करना है। तो इस तरीके से आपको जो है ना डेट और अमाउंट जो है ना बोला जाता है थ्रू कॉल। लेकिन जब आप settlement letter आपको जब इशू होता है तो सेम चीज आपका settlement letter पे भी मेंशन होना चाहिए, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा है कि दो पार्ट में पैसा देने के लिए बोला गया है और सारा चीज मतलब यहाँ पे रहा सवाल पैसे की बात है या फिर जो डेट पे देना है वो सारा चीज लेकिन यहाँ पे क्लियर कट जो है मेंशन किया गया है। तो दोस्तों ये जो मैंने पॉइंट बताया ये तो आपको देखना ही है। साथ ही साथ दोस्तों एक चीज आपको मैं बोनस टिप्स जो है शेयर करना चाहूंगा, वो है दोस्तों कि जब भी आप settlement करें आप कोशिश करिए सॉफ्ट कॉपी लेने के लिए, फिजिकल कॉपी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, आपको सॉफ्ट कॉपी लेने के लिए बोल रहा हूँ। और सॉफ्ट कॉपी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आपको कोई सॉफ्ट कॉपी देता है तो वो एक ईमेल आईडी से ही आएगा, और ईमेल आईडी मैंने पहले ही बता दिया कि आपको कैसे वेरीफाई करना है कि वो जेन्युइन जो है ईमेल आईडी है कि नहीं, मतलब उस लोन कंपनी या फिर उस बैंक का है कि नहीं। सो आप कोशिश करिएगा जो है सॉफ्ट कॉपी में लेने के लिए, जिससे आपको ऑथेंटिसिटी मिल जाए। दूसरा है, जब भी settlement करो उसका जो पेमेंट है आप कैश को अवॉइड करिए, आप कोशिश करिए ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए। ऑनलाइन पेमेंट मतलब ये नहीं कि कोई बैंक अकाउंट पे डाल दिया, किसी का नंबर पे गूगल पे कर दिया। कंपनी का जो ऑथोराइज नंबर है, बैंक अकाउंट नंबर है या फिर ऑथोराइज जो प्रोसेस है उसी प्रोसेस के थ्रू settlement का पेमेंट होता है। settlement के लिए कोई अलग पेमेंट चैनल या फिर अलग पेमेंट प्रोसेस नहीं होता है। नॉर्मली जैसे आप पेमेंट करते हो वैसा ही पेमेंट करना होता है, अलग से कोई नंबर पे या फिर मोबाइल नंबर पे या बैंक अकाउंट पे पेमेंट नहीं होता है। अगर आपको जानना है कि आपका लोन कंपनी का पेमेंट प्रोसेस क्या है तो आप अपने बैंक का या फिर लोन कंपनी का वेबसाइट में जाके लोन रिपेमेंट ऑप्शन जाइएगा, वहां पे आपको मिल जाएगा कि किस किस तरीके से आप पेमेंट कर सकते हो। सो उसी तरीके से आपको पेमेंट करना है, ना कि किसी पर्सनल अकाउंट में या फिर कोई अदर अकाउंट में आपको पे करना है। सो इस बात का आप जरूर ध्यान रखिए कि हमेशा कोशिश करिए ऑनलाइन पेमेंट करने की। और दोस्तों लास्ट पॉइंट है आपको ध्यान रखना है, settlement करने के बाद, पेमेंट होने के बाद पेमेंट का सारा प्रूफ आप रख दीजिए और after three to four month आप जरूर जो है पेमेंट को वेरीफाई करिए कि आपका क्रेडिट रिपोर्ट में वो सेटल्ड बोल के लिखा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर लिखा नहीं आ रहा है तो बैंक से बात करिए, ईमेल करिए, आपका पेमेंट प्रूफ देखिए और अपना स्टेटस को जो है अपडेट करिए क्रेडिट ब्यूरो में, क्योंकि क्रेडिट ब्यूरो में जो भी आपका क्रेडिट कार्ड का लोन है या फिर आपका जो भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट है जो कि आपको हो सकता है राइट ऑफ दिखा रहा है अभी करेंटली, वो settlement के बाद सेटल बोल के लिखा आएगा।